उसमें छे सौ से साथ सो ब्राह्मों से हट जाने जाने माने इतिहासकार है जानकार है और लेखक है और आपने फिल्म देखी होगी सेफ अलिकान की जिसका नाम था बुल्लेट राजा वही बुल्लेट राजा जिनके आने पर करने वाले हैं तो आज मेरा जो मुद्धा है इस्पेशली यूपी से ही जुड़ा हुआ होगा क्योंकि यूपी में जिस तरीके का जंगल राज चलना है जिस तरीके की वहाँ पर घटनाएं सामने देखने को मिली हैं उसके बारे में हमनों डीटेल में बात करेंगे और इसकी अलाजा कैसे हैं यूपी सरकार के बहुत सारे मुद्दों पे बोलते हैं लेकिन फिलाल हमनों शुरू करेंगे जो उत्तर परदेश में लगतार इंकाउंटर्स हो रहे हैं जिसको लेकर लगतार लोगों के मन में बहुत सारे सवाल भी हैं फेक इंकाउंटर भी बताया जाता है और इस तरह की जो ये जो तरीका चल रहा है ये जो परकिरिया चल रही है आप इसको कहां तक सही और जायज मानते हैं सबसे पहले बात तो मैं ये कहूंँगा ये जो वरतमान दोर है जिसमें 2017 शुरू होता है और इसमें अजे सिंग विश्ट उर्फ योजी और अधितनाथ जो पहते हैं तो वो जब सत्ता में आए हजपा पार्टी के प्लैट्फॉम पे तब से ये इंपंटा राज शुरू उके उसके पहरे मालिए उसके होती थी एक असमान प्रवर्ति थी लोग कहते थे कि चलो ये समान अब हो गया ये समान हो गया और यहां तक हो गया है कि बाच हजार अंकांटर अच हजार के उपर हो चुके हैं हो चुके हैं और उसमें और उसमें करीब और 111 लोग मारे गया है और करीब दो हजार लोग है लोग है पुलिस गुंड़ई पुतर आई और पुलिस जो है वो अपरादियों से पुरूश का गढ़ जो और मजबूत हो आपने जो संख्या भी जोड़ाए कि योगी अधी तेनात ने इतने लोगों की इंकांटर करवाया या उनके पुलिस किया और उन्होंने दावा किया था कि लगबग मेरे जो यूपी है वो अपराद मुक्त हो चुका है अपरादी मुक्त हो चुका है तो फिर ये कुछ खास कैसे बच जाते हैं ने आप यह बताई है अपराद मुक्त कैसे हो आप 2017 से आगसे जो बलबतार की रेट है पर डे बिलकुल बड़े उसमें जाफा हुआ है जी तू पंट फाइव पर्सम ज्यादा बड़ी है जी उसके बाद जो हत्या की जो रेट है वो भी बड़ी है बिलकुल तो आप ये बदाए ये अच्छा जुलूपार टकेटी के र आप मुझ्गों को ये संजाए कि इस एंकाउंटर राच को अपरात कैसे रहे तो ये बात तो बिलकुल पहरे बाद हम लों को खारिश कर देवी जाए ये अपरात को रुखने के लिए है या उत्तर्थदेश अपरात बुख्थ करने के लिए नहीं लाए गया ये विरोधी पार्टियों के लोगों या जो अपने या जो गैंस्टर्स मेरी जो बिरोधी गैंस्टर्स जो कहिए मैं और साब बोलतूं कि जो नौन ठाकुल है उके उनको मारने की बाद आप 119 मेरे जिए तबसे ज़्यादा तबसे ज़्यादा मुस्ल्मान यादा रामर दले और इकूज़ है ये सबसे आदा तो अमरे जी जैसे कि आप मैं आपके पोस्ट से या फिर आपके फिल्म की भी अगर मैं बात करूं तो उसमें बुल्लेट राजा को एक ब्रामर समाज का बताया गया है कि बुल्लेट तो सुदामा है और भड़क जाए या गुस्सा में आजाए तो रावन है तो मतलब आप आपकी मैं विचारधारा देखता हूँ जो प्रो ब्रह्मण वाद की तरफ दिखता है आपके पोस्ट में भी ये बाते मुझे दिखती है आप जैसे कि आपने विदे विकास दूबे के एंकाउंटर पे बात उठाया कि इससे पहले कि जो और भी आपरादी थे है या फिर विकास दूबे को जिस तरीके से मारा जा यह ब्रहमण को चुन-चुन के मारा जा रहा आपके कई पोस्ट में लगतार देखे हैं जिसमें आपने ये नंबर्स जुडवाए हैं कि ये जो अभी की मौजूदा सरकार है वो ब्रहमण विरोधी है और लगतार ब्रहमणों की हत्या करवा रही है ये इसके पीछे क्या बेस है मतलब क्यों आप ऐसा कह रहे हैं क्या इसके पीछे आपके आपके हैं ये तो बहुत ही साब बात है अभी तक देखे 2017 से जी लेकिंग जो अनोफिशिल डेटा है उसमें छे सौ से साफसो ब्रहमणों की हथ लोगे तक हैं और राजनीति के हत्या आए कि असे परसंट राजनीतिक टकत्या गाल आजसायमेरा ये वो ये है कि आप ऐसे लोग जो राजनीते ने उबर रहे हैं उनकी हत्या कर्देए जैसे चात्र निता जैसे प्रधानी के इस तरफ पे कोई भर रहा है तो जिला पंचायत के तरफ पे भर रहा है चुनाव लेगा अगर प्रश्थ की सब्कार जो जिला परश्थ के सब्कार पे जो आपका मतलब शहर में बन सकता है कल उनको आभी से निप्टाइगा तो विकास दूबे शायद उसी लाइन पर चल रहे थे क्या तेके विकास दूबे कि सच्चा ही मैं आप तेही है को मैं ऐसी बात गोल दूआ भी जो मैं पहले बार करी जा लेगी नहीं अभी तो खेर और लेडी एंकाउंटर हो चुका है तो कुछ ऐसी बात भोने का फाइदा नहीं है जिससे बात दूसरी तरफ जाए लेकिन मेरा मकसद ये जानने का है कि अधर आप राद में कोई है जे जे बोलिए बोलिए दीजे अटाइए बात ये है कि विकास के विकास को इसके माट दिया कि उसके पास बहुत सारे राष्टे कि वो गाननेताओं का और अपरात का और पुली सक्षोरों के गड़जों की खुलता ऐसा नहीं है ऐसा ही नहीं है वो क्या खुलता मैं आपको अशी बात होता था जी और ये सारे पाठा के चीज़ को ज्यांते सुझा देखें बात ये है कि विकास को दोबे सीधे उत्तर प्रदेश में मुक्मंत्री पक्ता दाविदार था अच्छा ये लोगों को नहीं पत्ता और भाजपा के अंदर ही था और उसके पास आठ घजार क्रूल के परावर के परावर प्रॉक्टी थी उसने ये पॉलिसी लिए कि हम पहले पैसा जमा करेंगे और बड़ी तूजी बनाएंगे और फिर हम योगी आदेतनाद को चैलेंज करें और इसी भी जो योगी आदेतनाद एक अप्री लोगी बना रहे थी जो भी उसमें भी कुछ ब्रामपर थे जैसे उसमें तांतिक ये बाच पही करनापर था जो विकास दुबे से भी जुड़े थे और योगी अधितनाथ से भी जुड़े थे अच्छा और इन लोगों और यह बात यहां से लिए कि विकास दुबे जो है उसको अगर अभी नहीं रुखा गया तो दो साल में यूटे पे चुनाव हैं यह कुछ जा तो आप पार्टी पना लेगा या अन हमारी जोटी पार्टी हो कि उसे वो अलाइंस कर लेगा और एक बड़े स्क्रिपे एक लोगी आधितनाथ को चालेंज करें यह तो बहुत बड़े बादी करके भी जोड़ा के जोड जो कानपूर की घठना घटी थी ये जो कानपूर की घठना घटी ती ये तो बहुत ही मतलब इसके बारे में क्या कहेंगे जो जिसमें पुलीस को मता रहा हूं यह पोरे की मुखमंत्री CMO अवाद से आधेश गया और वहाँ पर जो इस समय पसंद कुमार है जो ADG है और उसको प्राद जो पूरा कांपु पर जो आई-जी है उसमें यह था है कि विकार तुटे कांथर कर दो जो जो अच्छा और एक चीज़ आपको बताओ कि यह यह कोई लोकल कामपूर के ठाने की मुंबरी नहीं थी तो हुआ ने विकास दुबे को पता किया कि लोग आ रहे हैं वागता है कि सीमों के अंदर जो ब्रामन लॉभी है उसी ने विकास दुबे को पुप पूप पिया है अच्छो और विकास दुबे करीगे एंदर जाये बिनकु छोवएपुर के शुक्त प्रफ़ पाती नहीं कि इनको यह इनको से आप आप निगल जाएएं लेकिन बिनन में दुबे बहादूर का आश्या करेंगे करेंगे हम ने में में सिजज ने और करीब पचास पुलिस वाले आगे शारे थे, लिशे से घेरे हुए से इनको चारों तरफ से घेरागे लेकिन ऐसे आप राधियों को अमरे जी मुझे थोड़े सी इस बात पर अपत्ती होगी कि ऐसे अप राधियों को बहादूर कहना ठीक नहीं होगा जिन्होंने आर्ट पुलिस कर्मियों की अब आप अवर्टी हो सकती है लेकिन देखे एक इत्याजतार हूँ और सोशल साइंटिस्ट हूँ जे जिस समाज में एक वर्ट संगर्ट और सही राजित नहीं हो पाती है वहाँ अपराधी काईबार वो है वो बगावत का इत्ता इतना बगावत का नितुत कर्थ ये सच्चाई ये सच्चाई तो जो पूलन देवी को हम एक बड़ा मांग कर्थे और उसके साथ हम मांसिंग को और मारूप चंबल में पुरा है कहां से यह थी वहाँ तो हमारे जोस की पिक्चर का टैलाओ है अच्छा कि हम टकेत हैं बागी है पांसिंग तोमर गांसिंग तोमर जी हां और और कांपूर और कितने पास हैं तो मेरे के नहीं होते हैं लेकिन फिर भी मुखता क्या है कि एक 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 राजियृतिक स्रूम में जब लोगों की उपर गुर्म हो रहे हैं लेकिन एक बात इसमें ये बात भी निकल के सामने आ सकती हम्रेज जी कि अगर आप ये कहने की कोशिस कर रहे हैं कि चूकि आप ब्रहमण समा से हैं और ब्रहमण कोई इस तरह का चवी का दिखाई दे रहा है आपको तो आप उसकी फेवर कर रहे हैं तो अगर हर समाच के लोग इस तरीके के चवी के लोगों की मदद या फिर वैचारिक तोर पे उसका समर्थन करने लगे तो आपको क्या लगता है कि अपराद कभी रुखे का सब अपना अपनों जेस्टिफिकेशन देंगे फिर वैज देखे अपराद को रोकना है नरोकना है ये किसी एक बुद्धिवे के बसकी बाद के बसकी बाद कर अगर हमने ये कहा कि पुलन देवी के उपर रहते चाब हुआ जी और ये रिका कि उसने को कहा सही किया उसने को प्या लेकि और मैं आपको बता गों कि मैं पुलन देवी पार्टू लिख रहा हुआ अच्छा क्या बात है बहुत बाद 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 बेदी के लिए जिनोंने बैंडिट्वीन प्रदूस की जी जी बिल्कुल उन्हीं को ये सब्सक्राइब बैंडिट्वीन पार्टू और अभी उनके पती हैं उमेद सिंगी मेरे साथ में अभी दिसंबर में इनका इनके साथ हुआ है जो जब से वो सांशद मनी और जो हत्य हुए उनके उनके उसकी साज़िश क्या है यह हमने एक स्लॉर को बीट चोपाने बड़े जिए जी अछा में एक चीज़ और जाना चाहूंगा अभी जो अभी की मौजूदा सरकार के जो बीपक्ष पार्टी है जो सपा है मौला हैं सिंग्यादो जी की पार्टी है अखलेज जी की पार्टी है इनके बारे में आपका क्या ख्याल है कि उसके मैं आपके राय को जानने के बाद उनसे जुड़ा हुए एक सवाल करूँगा क्या आप कहना चाहेंगे इनके मतलब इस्टैंड इनके पॉलिटिकल इस्टैंड के बारे और खुद विकास दूबी के हत्याक कांड मतलब इनकाउंटर पर उनोंने सरकार को गहरा है क्या कहेंगे जी मजुपता है और इसके लिए ये मैं अखलेश यादव दूपा मैं मतलब इसमें मैं उनको धन्यवाद देना चाहूंगा या उनका मैं इस्टैंड लिया तो समाजवादी पर इसमें पार्टी भी है मेरी मैं विपक्ष में हूं तो विपक्षी ताक्तों की एक्ता पे मेरा दो रहा बिलकुल सही तो जो भी आहां इसमें समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी पर इसमें बिलकुल आप यह लिकिन इसी से संबंदी ते एक मेरा सवाल है क्या इसमें आपको ये डबल स्टेंडर नजर नहीं आता है सपा का, कि इससे पहले भी एक पुलिस अधिकारी की हत्या हुई थी, जो DSP रैंके थे हैं, जानते होंगे, और नाम किसका आया था, राजा भाईया का यहाँ, तो ये मतलब ये डबल स्टेंडर नहीं लगता है इन के स्टैंड का इसमें प्माजवाधी पाठी के साथ, मैं खुल के कह रहा हुए, जोई समश्य नहीं है, इन्हों ने ठागों के साथ जो एक डिस्ताब है, और ये मलाएंच सिंग के समय की बात है, जब मलाएंच सिंग के राज्म के राज्मि पतन की और अग्रसर थी, और 2012- साथ के लिए जिए जब अमर सिंग आये और अमर सिंग इनकों एक गलत बिशा मिले गये जो पुछ उन्होंने माना है नहीं होगे है उसके बाद पिर घयशोब है मतलब ग्यों अखलेश सरकात में बढ़ी गलती थी रगुराद पताब सिंगे साथ अलाइंस कर अधियर यह आदमी यह यह किसी में अधियर कि नहीं है यह किसी भी तरह के राज़ी संट्रेश भी यह विल्कुल बिलकुल सही है जो अभी यूपी सरकार है जो लगतार हर मोर्चे पर फेल होती आई है आप किसानों के पार्टी बनाने की बात कर रहे हैं इसमें एक बात सबसे इंपॉर्टन्ट है अभी जो मजदूरों के साथ जो हलात हुए है जो कोवीड-19 की वज़ा से आपने देखा होगा कि उन्होंने कानून को भी खतम कर दिया जो लेबर ल कि इसको पूरी मीडिया वालोंने जंगलाजकी उपाधि दे दी यूपी में जो तरह की घलात हो रहे हैं लगतार हत्याएं हो रहे हैं जिस तरह के आप बता रहे हैं संख्या बता रहे हैं बर्मण हो या याद कर आदू समाजम्प्री TechFj representative क entrepreneurs कि कमानात कहीं आप आप देख रहे हैं कि कहीं किसी को जान भूपलों अब लाग ब्लकुल तौ इसको क्या आप जंगल लज अब ये देखें ये इसके खिलाफ तो है एक आखरी है कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में संग्यान लेके जिए जुबीशल इंक्वारी बठाता है जिए ठीक है हमको उम्मीद कम है लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने भी सरकार के बचाफ किया आप समझ लिए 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 कि इसमें इसमें एक साल के अंदर बड़ा जन विद्रों होगा किसी भी तरीके का होगा उसमें कई लोग सामें लिए और वो दूंसात्मा को आप देख लीजेगा और ये मैं एक समाथ साथ्त्री के तौर पर कह रहा हूं जो ट्रेंड्स को समिझ लाएं लिए ये जो फाप जाना को football लगतार अधिवार्शों विद्रों बड़ाँ बड़ा मिद्रों विद्रों लोग में कशान विद्रों लागतार अधिवार्शों मिद्रों राएं परनी रही है तो जंता अपना परशान हो तो जंता खुद ही सडक पर उतरेगी बिलकुल अब आप देखी आप अचाही ये बताई ये रही बाई जे अब लेखे हमेशे ही तो ऐसे लो इनका आपने नाम ने सुना वो एक्दम सुबरे मतलब ब्रामडों के खिलाब रंजिस जैसे हो गई उसके उताराएं यहां ठाकुट के साथ परसंट है ब्रामड चौदा परसंट है आर पार की लड़ाई होगे तो यह टिक नहीं पाए हम लोग भी असलेहों में कम नहीं है हम दुशीदे करें कभी पर अगर यह नौबाद आ बिल्कुल यह मतलब देखें ब्रह्मर समाज की तो बहुत रिस्प्रा अब योगी अधितिनाथ के बारे में बात करें वें तो योगी अधितिनाथ के उपर में भी खुद बहुत सारे अपराधिक मामले हैं यह और मुझे याद है कि 2014 के एलेक्शन के वक्त में परधान मंत करवाई करेंगे फास्ट ट्रैक में उसको जेल में भीजवाएंगे लेकिन यह कहानी मतलब क्या लगता आपको यह भी एक ब्रामेबाजी थी देखिए अब यह तो यह अच्छी मजागे तो फुद नरेन मूदी कितने आरोपों से घ्रें रहे हैं ग्रैम मंत्री कितने आरो बात से उपड़ तो ख Kentucky यह जेल में थे यह आके संसद में रोई बिल्कुल यह 11 जिन जय जेल में थे यहाकी संसद में रोई इनका फुटेज है पूरीया पूरे हंडुस्तान जानता है संसद में हैं और ये कहके रॉय कि मुझे जएल को चैने का मद्द आप ष्या सब्सक्राइब कर दी हो इन्हों ने काया कि मुकदमा नहीं चलना धिक जब यह प्लान है कि यह प्लान ही है तो फिर उत्तरद्देश की जनता है तो अग्रेज़ों के खिलाव हमने बंदों को पटाई तो इन्प खिलाव उटाले गृण झाल झाल